हेलो क्रिकेट लवर्स तो क्वालिफाय टू आ चुका है आरस भी वर्सेज राजस्थान तो यहां जो जीतेगा वो सीधा क्वालिफाय करेगा फाइनल में तो राजस्थान जाएगी हा फिर बैंगलो और दोनों ही टीम में काफी शांदार मोड में है आरस भी अपना पिछला मुकाबला जीत किया यानि मुमेंटम बना कर आई है और राजस्थान अपना पिछला मुकाबला हार कर आई है जहां प्रसिद्ध कृष्णा ने लास्ट ओवर में 16 रन तीन गेंदों में भी नहीं बचा सके तो जानेंगे कि इस मुकाबले में कौन हावी है किसके जीतने के चांसे जढ़ा है कि अपे अपर पहले बल्लेबाजी करना ज़्यादा फायदेमन्द होगा क्योंकि आप जानते हो कि यहां का जो average score है पहला 174 इंटरनेशनल मैचिस में और second का है 166 यानि कि अगर आप first inning में काफी boost कर देते हो तो आपको chase करवाना बहुत मुश्किल होगा अगर हम यहां बात करें spin को मुदद मिल सकती है bounce सी पीच आए और यहां पर bowl रुक के तो थोड़ा कमी आएगी और यहां पर आपको variations लानी पड़ेगी नहीं तो बल्लेबाजों के पक्षमिया पीच जा सकती है अगर हम आप IPL की बात करें तो यहां पर first inning का जो average score है वो 133 set है और second inning का average score 157 तो यहां पर जो है बल्लेबाजों को अच्छा फाइदा मिल सकता है पर उनको जदा फाइदा मिलने को मिल सकता है अब बात करें कि क्या प्लेंग 11 होने वाली है पहले हम बात करते हैं RCB की तो opening जोड़ी वही विराटकोली डूपलैसी दूपलैसी को थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा वो left time spacer के सामने काफी struggle कर रहे हैं और काफी बार zero पर वाउट होगे semi final में उनकी requirement बहुत चाहिए कप्तानी पारी चाहिए कम से कम opening की 50 प्लस partnership चाहिए चाहिए उसके बाद आएंगे आपके Maxwell फिर आपके रज़त पाटेदार जो की eliminator में सूपर स्टार थे महीपाल लॉमरोर फिर दिनेश कार्तिक आएंगे फिर आपको दिखने वाले शहाबाज एमाद फिर वानेंदू हसारंगा काफी अच्छी गेंदवाजी के नोने उसके बाद हर्षल पाटेल फिर सिराज आएंगे फिर आएंगे आपके हैजल वूड अब बात करते है राजस्तान की तो बटलर पर बहुत निर्बर करती है उनके साथ ये शासी जैसवाल आएंगे फिर आएंगे संजू सैंसन फिर देवदत पाडिकल रियान पराग अश् क्रिशना को खेलाएंगे की नहीं खेलाएंगे यह उनको को स्ट्रेटेजी मोगए और यहां पर कृष्ऩा अच्छी गिंदवाजी कर सकते मेरे साब से और यहां पर कुलदीप सेन या फिर मैकावई मैंसे कोई ये खेलता आपको दिख सकता है क्योंकि कुलदीप सेन का दोनों टीम के अंदाज से कि अगर RCB जीती है तो उसमें किसका रोल हो सकता है अगर RCB को जीतना है तो उनके दिनेशकार्तिक फिनिश अच्छा होना चाहिए और टॉप और में से किसी बल्लेबास को चलना पड़ेगा चाहिए विराट कोली या डूपलेसी मैक्सवेल हो सकते हैं रजट भी अपने अच्छी फोम में है वो भी अच्छा करते हैं या फिर हो सकता है कि अगले मैच में महीपाल लूम्रोर क कुछ इंट्रस्टिंग पारी खेल जाए अगर गेनबास हम बात करें उनको जीतने तो हर्शल पटेल का रोल बहुत ज़्यादा है और हर बात जब भी आर्ट से भी जीतना उसके अदर हैजल वूड कुछ ना कुछ करके जाते हैं और हसारंगा जो है प्रेशन बिल्ड करते है परनतों अगर बटलर 150 से उपर स्ट्राइक रेट से खेलते हैं तो राजस्तान के बहुत फायदा करते हैं देवदत पाडिकल भी अच्छी हिटिंग करते हैं और यहां पर इनके पास प्लस पॉइंट है ट्रेंट बूल्ट ट्रेंट बूल्ट शुरुवाती ओर में विक काफी ज़्यादा जा रहे हैं और सिराज काफी महेंगे जा रहे हैं जीत तो गए वह लखनों से परन्तु काफी ज़्यादा एक्सपेंसिव जा रहे हैं अब हम बात करें कि राजस्तान के लिए क्या ज़्यादा परशानी आ रहे है तो इनके में है कि फिनिश कौन करेगा अश्वन ने मैं जिता दिया, रियन पराग ने जिता दिया, हैटमायर ने जिता दिया, परंतु हर बार फिनिश करने हम उनको काफी परिशानी आ रही है, और डेथ ओवर में कौन समालेगा, उनकी टिम में कुलदीप से ने भी आपको मुकाबला जिता दिया, आपने उनको ही भार कर दिया, तो हर बार तुका नहीं लगता, यहाँ पर मैं बताओं कि कौन फैवरेट रहने वाली है, तो अगर राजस्थान जीती है, तो उसमें कहीं न कहीं रोल बटलर का रहने वाले है, बले बाजी में और गेंद बाजी में कहीं न कहीं बोल्ट या चहल आपको चमकते हुए दिख सकते हैं, तो मेरे साब से जो विनर रहने वाली है, वो रहने वाली है, आर, सी, बी, क्योंकि मुमेंटम उनके साथ है, राजस्थान भी जी सकते हैं, पर उन्तम ने अपनी प्रेडिक्शन दिया है, आप कमेंट बोक्स में ये बताएगी कोन जीतरी है मुकाबला, एंड वीडियो पसंद आये तो उसको लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरू करें,